आई भूमी एस वन लॉंच हो गई 240 किलोमेटर रेंज वाली ये सस्ती इलेक्टिक स्कूटर कीमत 70,000 रुपे से भी कम जी हाँ दूस्त बतादे आई भूमी ने नया इलेक्टिक स्कूटर लॉंच कर दिया है जो कि आपको बतादे एस वन नाम यहाँ पर रखा गया है आपको बतादे एक बार फोल चार्ज कीजिएगा 240 किलोमेटर चलेगा कीमत भी 70,000 रुपे से कम रखा गया है आई ये सब कुछ डिटेल जानते हैं इस वीडियो में भी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तुरां सस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए तो बात कर दो सो चालिज स्क्राइब के साथ यहां पर ड्राइबिंग रेंज देने वाला और सबसे सस्ता इलेक्टिक स्कूटर आ चुका है आई ये गाड़ी का फर्स्ट लुक दिखाते हैं फिर आगे हम लोग बात करेंगे तो ये देख लिजे कुछ इस तरह से हैं ब्लू एन ब्ल देख सकते हैं गाड़ी काफी जस्टेंडर बनाया गया है सीट की बात करें काफी अच्छा रौंड सीट बनाया गया है जो की थोड़ा सा आगे में डाउन है जो की काफी अच्छा लगता है बैटके चलाने में दो लोगों के लिए काफी सुन्दर गाड़ी है आई भूमी मार्केट में S1 Electrical Scooter की नए सीरीज को लॉंच कर दिया है जिसमें से आपको बता देС 1 जो है आपको बता दे 80 किलोमीटर जबकि S1 जो है आपका 200 किलोमीटर और S1 यहां पर है आपका 242 किलोमीटर सामील है यानि तीन इलेक्टर का स्कूटर है जिसका माईलेज पहला का है 80 किलोमेटर दूसरे का 200 किलोमेटर जबकि तीसरे का है जो कि यहाँ पे 240 किलोमेटर है इलेक्टिक स्कूटर के कीमत की बात करें 79,999 रुपे से सुरू हो करके 1,21,000 रुपे तक यहाँ पे जाता है वहीं यह नया वेरियंट जो है तोटल कुल 3 रंगों में आता है जिसमें से आपको बता दे पिकेक बुलू कलर आ जाएगा उसके बाद नाइट मैरून आ जाएगा और डर्की ब्लैक मिल सामील यहाँ पे तोटल 3 कलर में यह गाड़ी देखने को आपको मिल जाएगा यह एलेक्ट्री का स्कूडर आगामी 1 दिसमबर से कमपनी के अधिकारिक डिलर्सीप पर विक्री के लिए उपलब्ध हो जाएगा जी हाँ दिसमबर को फाइनली यहाँ पे लॉंच कर रही है एक दिसमबर से इस गाड़ी को आप बुक कर सकते हैं इनके बेवसाइड से आगे बात करें तो हलाकी पिछले S1 मोडल की बात करें तो ग्राहां किसे खरिश सकेंगे इसके लिए 85,000 रुपे कीमत अदा करनी होगी जी यहाँ दोस्तों बताते पिछले बार जो S1 यहाँ पे आया था उसकी कीमत यहाँ पे 85,000 रुपे कर दिया गया है घटा करके जो की काफी अच्छा है आगे बात करें दोस्तों तो आई भूमी S1 240 किलो मेटर की तरब से पेश की जाने वाली सबसे हाई रेंज वाली अलेक्टिक स्कूटर है इसमें कमपनी 4.2 किलो वाट की छमता वाला जो यह ट्वीन बैटरी पेक का इस्तमाल किया गया है कमपनी का दावा है कि यह स्कूटर सिंगल चार्ज में 240 किलो मेटर का ड्राइबिंग रेंज देता है वहीं बात करें दोस्तों तो S180 variant की बात करें तो कमपनी इसमें 1.5 किलो वाट की छमता वाला बैटरी पेक दिया गया है जोकी 80 किलो मेटर तक का ड्राइबिंग रेंज देता है और इसका हब माउंटेन इलेक्रिक मोटर है जोकी 2.5 किलो वाट का जो है पावर आउटपूट देता है तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से दो गाड़ी के बारे में यहाँ पे डिटेल हो चुका है पाला का माईलेज 180 है जबकि दूसरे के माईलेज 180 है आगे बात करते हैं दोस्तों तो S1 के सभी वेरियंट तीनो ड्राइबिंग मूट दिये गए हैं जिसमें से आपको बता दे इको मूड मूल जाएगा राइडर मूड मूल जाएगा और अस्पोर्ट सामिल है यहाँ पे तोटल तीन मूड आपको देखने को मिल जाएगा कमपनी का दावा है कि S1 जो है 240 km के बैटरी रेंज मत 3 घंटे में ही चार्ज हो जाता है 0 से लेके 80% तक वहीं बात करें तो इन फायर रेजिस्टेट बैटरी पैक कमपनी 3 साल की वारेंटी भी दे रही है और इसकी टॉप स्पीट 50 से लेके 53 km परती घंटा है और महज 3.5 सेकेंड में ही 0 से 40 km की रपतार यहां पर पकड़ने में सच्छम है तो आप यहां पर आई भूमी S1 ले सकते हैं 240 km माईलेज मिलेगा 70,000 रुपे से कम प्राइज में आपको यह देखने को मिल रहा है काफी अच्छा है काफी धमा का स्कूटर है आगे बात करते हैं दोस्तों तो माज 2,999 रुपे में घर लाएं जी यहां दोस्तों बताते हैं अस्कूटर के साथ दिये जाने वले स्वैपेबल बैटरी को आप आसानी से घरेलू मार्केट में मार्केट से जो है कनेक्ट कर चार्ज कर सकते हैं कमपनी इस तरह के जो है एक पोटेबल चार्जर भी दे रही है कमपनी की अधिकारिक बेवसाइट पर दी गई जानकारी के नुसार आप इस इलेक्टिक अस्कूटर को आसान किस्तों में फाइनेंस करवा सकते हैं इसके लिए आपको हर माइने 2999 रुपे की मासिक EMI देनी होगी कमपनी जीरो डॉन पेमेंट के साथ 100% फाइनेंस सुविधा भी ओफर कर रही है जी हाँ दुस्तों कर आपके पास पैसा नही है फिर भी आप इस गाड़ी को ले सकते हैं जीरो बाइलेंस में ये गाड़ी फाइनेंस करने जा रही है एक दिसंबर को लॉन्च होगा उसके बाद आप जा फाइनेंस करवा सकते हैं मातर आपके पास 3000 रुपे होना चाहिए फर्स्ट किस्त के लिए और आपके गाड़ी फाइनेंस हो जाएगी और आप अपने एक सुनेहरा जो है आई भूमी S1 एलेक्टिक अस्कूटर घर ले जा सकते हैं तो काफी अच्छा है दूस्तों बाकि आप लोग कॉमेंट में बताइएगा एक तारी को ये गाड़ी लॉंच हो रहा है तो कौन-कौन से लोग इस गाड़ी को खरीद रहे हैं यह हमें कॉमेंट में अपना नाम और अपने जीले का नाम बताएगे और अपने स्टेट का नाम कॉमेंट में जरूर बताएगे चलिए आज की वीडियो समाप करते हैं तब तक के लिए जाहिन बने मातरम